गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम Micro Economics के अंतर्गत लागत वक्रों की स्थिति को आपको स्पष्ट करने के बाद आगे बढ़ की तरफ बढ़ते हुए आ, कुछ लागतों के बारे में जो एम्पेरिकल evidence हुए हैं, अनुभवाश्रित प्रमाण, उनके बारे में भी आपको जानकारी आज हम इस वीडियो में देने जा रहे हैं। विद्यार्थियों, जैसा कि आपको बताया था कि दीर्घकाल में LAC वक्र जो है वह यू आकृति का होता है, यानी प्रारंभ में लागत वक्र घटते हैं, औसत लागतें, और फिर उसके बाद में बढ़ने लगती है। यानी औसत लागत वक्रों की स्थिति यह जैसा कि आपको इस वक्र में दिखाई दे रहा है, यू शेप का लगभग आपको पहले बताया था। और जब औसत लागतें घटती है तो सीमांत लागत उससे नीचे रहती है, और औसत लागत के मिनिमम बिंदु से, मिनिमम पॉइंट से आ, सीमांत लागत है वह उसको काटते हुए, यानी जब average cost, average cost minimum होती है उस समय मार्जिनल कॉस्ट भी उसके बराबर होती है, और इसके पश्चात मार्जिनल कॉस्ट बढ़ने लगती है और जो औसत कॉस्ट को भी बढ़ने के लिए ऊपर की तरफ खींचती है या उसको प्रे ऊपर की तरफ बढ़ने को मजबूर करती है। विद्यार्थियों, यह तो एक सामान्य जानकारी के तहत आपके सामने रखा गया, लेकिन इसके बाद में विभिन्न रिसर्च हुए और जो रिसर्च के बाद में कुछ नए निष्कर्ष सामने आए, आज हम आपको उस निष्कर्षों के बारे में भी बताने का प्रयास करते हैं। 1940 के दशक के आरंभ में अल्पकालीन लागतों में कई सांख्यिकी अध्ययन प्रकाशित किए गए थे। जॉन जॉन्स्टन ने 1960 में अपनी पुस्तक स्टैटिस्टिकल कॉस्ट एनालिसिस नामक बुक में लागत के परिणामों को प्रकाशित किया। जॉन डीन ने बताया था कि औसत लागत में धीमी गति से गिरावट आती है और इससे उत्पत्ति के बढ़ने के साथ-साथ बढ़ने की कोई प्रवृत्ति नहीं दिखाई देती। जैसा कि हमने बताया कि औसत लागत घटती है और एक सीमा के बाद में औसत लागतों में बढ़ने बढ़ोतरी होना शुरू हो जाता है, लेकिन जो जॉन डीन ने अपना रिसर्च किया उसमें बताया कि धीमी गति से गिरावट आती है, लेकिन प्रोडक्शन बढ़ने के बाद में इसमें बढ़ने की प्रवृत्ति दिखाई नहीं देती है। एम्पिरिकल evidence में ये बतलाया कि फर्में ऐसे संयंत्रों का निर्माण करती है जिनमें रिजर्व क्षमता यानी रिजर्व कैपेसिटी पाई जाती है, जिससे उन संयंत्र में लचीलापन होता है और उसके कारण वह फर्म अल्पकाल में लागत बढ़ाए बिना भी उत्पत्ति बढ़ाने में समर्थ हो जाती है। यानी फर्में जो हैं अपनी रिजर्व कैपेसिटीज को प्रयोग करती है और जिसके कारण बिना कॉस्ट को बढ़ाए वे प्रोडक्शन को बढ़ाने में सफल हो जाती है। रिजर्व क्षमता की वजह से फर्म मांग के मौसमी और चक्रीय उतार चढ़ावों का आसानी से सामना कर सकती है। और ये देखा गया है कि वर्तमान में रिजर्व क्षमता का संयंत्र लगाना एक तकनीकी आवश्यकता सी बन गई है। ऐसी स्थिति में एएफसी निरंतर घटती है, यानी औसत स्थिर लागत है वो निरंतर घटती जाती है और अल्पकाल में जो औसत परिवर्तनशील लागत है यानी एवीसी है और सीमांत लागत जो है उनमें एक निश्चित संबंध दिखाई देता है। इस संबंध को आप इस प्रकार से देख सकते हैं कि इनके बीच में जो एम्पिरिकल evidence के अंतर्गत ये पाया गया कि किस प्रकार से औसत परिवर्तनशील लागत में और इसमें मार्जिनल कॉस्ट के बीच में संबंध दृष्टिगोचर होता है, जो आपको इस रेखा चित्र से हम स्पष्ट करने का प्रयास करते हैं। आप देखिए कि जो एविडेंस जो रिसर्च हुए हैं उनसे ही पता लगा कि रिजर्व जो कैपेसिटी है उसका फर्में प्रयोग करती है और ऐसी स्थिति में अब देखिए ये एबीसी वक्र की स्थिति जिस पर मैं पेन घुमा रहा हूँ कि प्रारंभ में गिरती है, ओ से क्यू प्रोडक्शन तक गिरती है, फिर प्रोडक्शन क्यू वन से क्यू टू तक यह लगभग स्थिर सी हो जाती है और उसके बाद में यह ऊपर की तरफ अग्रसर होती है। और इसके साथ साथ जो आपको मार्जिनल कॉस्ट दिखाई दे रहा है वह इस प्रकार सा है कि जब एसी गिर रही है तो मार्जिनल कॉस्ट ये डॉट डॉट वाली लाइन है इससे नीचे है, फिर Q1 से Q2 production तक मार्जिनल कॉस्ट भी एवीसी के बराबर सी रहती है। तत्पश्चात जब एवीसी बढ़ने लगती है तो मार्जिनल कॉस्ट उससे अधिक रहती है, जो कि आपको इस रेखा चित्र के अंतर्गत बताया गया है। और इंपीरियल evidence में यह भी लागत वक्रों की स्थिति जो एक और इस रेखा चित्र से आपको स्पष्ट कराने का प्रयास कर रहे हैं कि एएफसी है वह आपके निरंतर गिरती जाती है। जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि औसत स्थिर लागतें हैं उनमें निरंतर कमी होती जाती है, जैसे आप देख रहे हैं एएफसी गिर रही है और यह स्थिति है जो आपके ऊपर के रेखा चित्र में बताया है।
ये <clears throat> Q1 से Q2 production तक ये स्थिति रहती है आपके एबीसी स्थिति, एबीसी वक्र की। और इससे नीचे जैसा कि ऊपर वाले चित्र में भी स्पष्ट किया कि जब एबीसी गिर रही है, ये आप देखिए गिर रही है, ऐसी स्थिति में मार्जिनल कॉस्ट इससे कम है। फिर Q1 से Q2 तक मार्जिनल कॉस्ट इसके बराबर ही रहती है वेरिएबल कॉस्ट के, और फिर मार्जिनल कॉस्ट वेरिएबल कॉस्ट बढ़ने के साथ में मार्जिनल कॉस्ट भी बढ़ने लगती है, जो आपको इस रेखा चित्र से स्पष्ट दिखाया गया है। और ऐसी स्थिति में आपका जो एसी है उसका शेप ये आकृति का लगभग होता है, यूँ होते हुए ये, यानी ये एसी, क्योंकि एसी बराबर A V C plus A F C होता है। तो यह आपको एम्पिरिकल evidence के अंतर्गत इस तरह से लागत वक्रों की स्थिति देखने को मिलती है कि फर्म्स जो है वह इस प्रकार से अपने रिजर्व क्षमता का प्रयोग कर लेती है। और आजकल जो फर्मों के लिए रिजर्व कैपेसिटी को बनाए रखना या उनका प्रयोग करना यह एक तकनीकी आवश्यकता बन गई है, ऐसा ज़रूरी है। और यहाँ आप देख रहे हैं रेखा चित्र में भी कि Q से Q2 तक एवीसी और मार्जिनल कॉस्ट बराबर रहती है। Q1 से पहले मार्जिनल कॉस्ट है, आप देखिए Q1 से पहले, Q1 से पहले मार्जिनल कॉस्ट लेस है एबीसी से, और Q2 के बाद जो प्रोडक्शन की मात्रा Q2 है उसके बाद में मार्जिनल कॉस्ट ग्रेटर हो जाती है किससे, एबीसी से। और Q2 तक संयंत्र की रिजर्व क्षमता का पूरा प्रयोग करती है। Q2 तक जो है वह फर्म है वह अपनी रिजर्व क्षमता का पूरा प्रयोग कर लेती है, तब तक कॉस्टें बढ़ती नहीं हैं। और यही जो एम्पिरिकल evidence में दीर्घकालीन लागत वक्रों के संबंध में भी आ, देखने को मिलता है, जिसमें पता चलता है कि LAC वक्र जो है दीर्घकालीन लागत वक्र उत्पादन के बड़े पैमाने पर भी बढ़ता नहीं है, क्योंकि फर्म बड़े पैमाने में तकनीकी किफ़ायतों का बराबर उपयोग करती है। यानी फर्म जो है वह तकनीकी किफ़ायतों का इस प्रकार से उपयोग कर लेती है कि हमने जो ये देखा था कि दीर्घकाल में LAC वक्र है वो यू शेप का होता है, आप देखिए गिरता हुआ और फिर बढ़ता हुआ। लेकिन एम्पिरिकल evidence में ये जो आ, सामने आई बात कि ये यू आकृति का नहीं होकर के एल आकृति का होता है, और एल आकृति का होने के कारण ये बताया, क्या कारण बताया गया है कि बड़े पैमाने की तकनीकी किफ़ायतों का फर्म उपयोग कर लेती है। इसीलिए एम्पिरिकल evidence में आप ध्यान दें कि LAC वक्र की आकृति यू शेप की न होकर के एल शेप की बताई गई है।
और वो आकृति आपकी इस प्रकार इस रेखा चित्र में यहाँ में जो एम्पिरिकल एविडेंस के बाद का जो रिज़ल्ट के रूप में वक्र बनता है दीर्घकालीन औसत लागत का वो इस प्रकार का होता है। यानी ये आपका एल ए सी बराबर लगभग एल एम सी रहता है और एल एम सी जो है वो इसके यों नीचे से कटती हुई होती है, यानी ये एल एम सी वक्र की स्थिति है और प्रोडक्शन की मात्रा बताई गई है यहाँ पर क्यू, जहाँ तक कि फर्म जो है ये उत्पत्ति की मात्रा और यहाँ पर है वाई एक्सिस पर लागत। तो आप देखिए कि एल ए सी लगातार गिरती जाती है और क्यू बिंदु पर पैमाने की सारी किफ़ायतें प्राप्त कर ली जाती है। यहाँ पर एल एम सी वक्र एल ए सी वक्र से नीचे रहता है और क्यू से परे उत्पादन के पैमाने पर क्यू से आगे जो है वह आप देखिए, यहाँ तो आप देखिए क्यू तक तो क्यू तक आप कह सकते हैं L M C is less than L A C, लेकिन क्यू के बाद में एल एम सी बराबर हो जाती है एल ए सी, ऐसा एम्पिरिकल एविडेंस से प्राप्त हुआ है। स्टोनी और हेग का मत है कि दीर्घकालीन औसत लागत वक्र यू आकृति की अपेक्षा एल आकृति वह केवल टेक्नोलॉजिकल परिवर्तन से ही नहीं होती है, बल्कि ये सीखने की जो प्रक्रिया है, लर्निंग प्रोसेस के कारण भी ऐसा होता है। क्योंकि एक ही वस्तु का, वो ये कहते हैं कि ये जो बताया है कि एल आकृति का होने का कारण तकनीकी परिवर्तन है, तो स्टोनी और हेग का कहना है कि केवल तकनीकी परिवर्तन के कारण ही एल ए सी वक्र एल आकृति के नहीं होते हैं दीर्घकाल में, बल्कि एक लर्निंग प्रोसेस होता है जिसमें क्या किसी वस्तु को बार बार निर्माण करने में उसमें इतनी इफ़िशियंसी आ जाती है, कार्य की कुशलता इतनी अच्छी बढ़ जाती है कि उसकी प्रति इकाई लागत है वो घटने लगती है, यानी बढ़ती नहीं है। तो हम कह सकते हैं कि एल ए सी वक्रों की आकृति यू जैसी होती है, लेकिन तीव्र टेक्नोलॉजी प्रगति के कारण यह एल आकृति की होती है। विद्यार्थियों धन्यवाद। इसको आप तैयार कर लें कि एल ए सी वक्र सामान्य स्थिति में क्या बताया गया है और अनुभवासित जो प्रमाण है उसके अंतर्गत एल ए सी वक्र की स्थिति के बारे में क्या बताया गया है। आप इसे ठीक से तैयार करें। इससे संबंधित कोई समस्या हो तो निश्चित रूप से आप संपर्क करें। धन्यवाद।